नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, बाजार ने आज जो किया ना, जो कांड किया ना, चौदह फरवरी को जो कांड किया ना बाजार ने, सच में दिल तोड़ दिया इसने। समझाते हैं आपको बहुत सारी बातें। सबसे पहले बता दें कि ये जो कैंडल बनी है, इतनी गंदी कैंडल काफ़ी दिन आप ढूंढोगे तब जाकर आपको कोई मिलने वाली है। सबसे बुरी बात कि हम एक बड़ा गैप डाउन करते हैं, उसके बाद डे लोज पे क्लोजिंग करते हैं। इससे बुरा कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता। क्लोजिंग बेसिस पे अगर हम देखें तो 555 पॉइंट की भयंकर गिरावट, ऑलमोस्ट तीन परसेंट, सवा तीन परसेंट की गिरावट, दिल तोड़ने वाली गिरावट है। बैंक निफ्टी का हाल तो और ज़्यादा बुरा है, 1600-1700 पॉइंट की भयंकर गिरावट आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। चार परसेंट से ज़्यादा टूटी है बैंक निफ्टी आज। ठीक, कुछ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आपको बता दूं कि देखिए, ऐसे ही सिचुएशन बदल जाती है। पिछले हफ्ते हम जब ट्रेड छोड़ करके गए थे, वहाँ पर हमारे पास बहुत सारी पोजीशंस थी जहाँ पर प्रॉफिट थे और अच्छा सा मोमेंट हो फील हो रहा था कि चलो यार बढ़िया, हमने ट्रेड सेलेक्ट किया, हमको प्रॉफिट दे रहे हैं। लेकिन इस हफ्ते की शुरुआत ऐसी हुई कि प्रॉफिट तो गया ही, कॉस्ट पे स्टॉक एग्जिट करने का मौका नहीं दिया, डायरेक्ट हमें स्टॉप लॉस खाना पड़ा। अब ये मजबूरी है हमारी कि ऐसे मौके पर हम कुछ भी नहीं कर सकते। मार्केट को ऐसे देख सकते हैं कि भाई चौदह फरवरी का आपने बहुत ही खतरनाक गिफ्ट हमको दिया है। लगता है कोई मार्केट का दिल तोड़ करके गया था और मार्केट बदला लेने के लिए खड़ी थी। खैर, बहुत सारे इवेंट्स थे इस गिरावट के पीछे, आपको मैंने सब कुछ कवर करके बताया था कल की बाज़ार वाली वीडियो में। I hope आपने वो वीडियो देखी होगी। गोल्ड का रेट धमाकेदार तरीके से ऊपर जा रहा है, आप देखेंगे लगभग लगभग पचास हज़ार को टच करने वाला है गोल्ड का दाम। साढ़े सैंतालीस हज़ार से ढाई हज़ार रुपये की तगड़ी यहाँ पर बढ़त आपको देखने को मिलेगी। और जब भी मार्केट्स में बड़ी गिरावट आती है इक्विटी मार्केट में, तो गोल्ड खुद ही अपनी चमक बरकरार रखने की कोशिश करता है, तगड़ी वाली वो भी। जाने दीजिए। सोलह आठ सौ। देखो, एक बात याद रखना है दोस्त, मुझे भी स्टॉप लॉसेस मिले हैं, मुझे भी लॉसेस हुए हैं, तो मुझे पता है आपके सवाल जो भी आएंगे वो इसी तरीके के होंगे कि इसमें लॉस हो गया, ये हो गया, ऐसा गिर गया स्टॉक। अब आपको मैं बताता हूँ, H D F C life जैसा क्वालिटी स्टॉक गैप डाउन करता है और सोचिए छः सवा छः परसेंट गिर जाता है। कोई सोच सकता है? नहीं सोच सकता। ये सोचिए कि मार्केट तीन परसेंट गिरी है तब जब टी सी एस आधा पौन परसेंट ऊपर है। सोच करके देखिए कितनी बुरी कंडीशन है मार्केट की। तो ऐसे में यार कोई नहीं बचा सकता आपके स्टॉप लॉसेस को, खासकर स्विंग ट्रेड। अभी बात करते हैं NIFTRADER सेटअप की, क्योंकि वहाँ पर जो हुआ वो थोड़ा सा कमाल है। और इसीलिए मैं आपको भी कहता हूँ कि दोस्त, बिना सेटअप के ट्रेड करोगे तो कुछ भी होगा बाजार में, मारे हम ही आप जाएंगे। इसीलिए आपको ये काम करना चाहिए। अब देखिए, बाजार इतना नीचे गैप डाउन करती है, उसके बाद दो कैंडल्स लगातार रेड बन जाती हैं, उसके बावजूद हमारा सेटअप बोलता है भाई क्या बाई करना, कॉल बाई करना, यानी कि तेजी खेलना। और उसके बाद देखिए आराम से आपको तेजी भी मिली है। जस्ट नीचे सपोर्ट अवेलेबल था सोलह नौ सौ अट्ठासी का लेवल, उस पर आप अकॉर्डिंगली अरेंज करके ट्रेड ले सकते थे। मैं सोलह नौ सौ अट्ठासी पे अगर आपको एक लाइन खींच के दूं तो वो लाइन ऑलमोस्ट यहीं पर आएगी, ठीक है, यहाँ पर आएगी, ये आप देख सकते हो लाइन, ठीक, ये लाइन आप देख सकते हो, ये है सोलह नौ सौ अट्ठासी की लाइन, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, आप यहाँ पर जा करके चेक करना। और आपको बता दूं तीन मिनट और दस मिनट की कैंडल्स पे हमको जो है दोनों तरफ बाई साइड का ही ट्रेड मिला, यानी कि पॉजिटिव साइड का ट्रेड मिला, यानी कि कॉल बाई करने के लिए सेटअप ने हमारे बोला। तीन मिनट की कैंडल पे फ्यूचर्स में मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, कारण आप सब जानते हो। ऑप्शंस में टारगेट हिट हुआ और 10 मिनट की कैंडल पे ऑप्शन फ्यूचर दोनों में ही टारगेट हिट हुआ। कमाल का दिन था केवल इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए। बाकी स्विंग ट्रेड और इन्वेस्टिंग का क्या हाल है वो तो आप जानते हो, ठीक। और सेटअप की अहमियत यहीं से समझ में आती है। देखो दोस्त, सब कुछ हो सकता है, कभी-कभी किसी दिन हमारे लिए अगेंस्ट ही चला जाए, इंट्राडे में भी हमको लॉस हो जाए, स्विंग में भी लॉस हो जाए, इन्वेस्टिंग में भी लॉस हो जाए। खैर इन्वेस्टिंग तो लॉन्ग टर्म के लिए होती है, लेकिन फिर भी जब हमको ये फील आता है यार बाजार तीन परसेंट गिर गई, हमको क्या करना चाहिए, यहाँ पर क्या डिसीजन लें, हम ऐड करें या नहीं, जो स्टॉक्स हमारी रडार पे हैं उनमें क्वांटिटी बढ़ाएं या नहीं, ये सब चीज़ें बहुत कन्फ्यूज़न क्रिएट करती हैं। और जब गिरावट आती है तो थोड़ा सा दिमाग अलग ही लेवल पे जा कर के सोचता है, तो इसलिए मैं इंक्लूड करता हूँ इन्वेस्टिंग को। बाकी इन्वेस्टिंग को आपको इग्नोर करना चाहिए ऐसी शॉर्ट टर्म गिरावट से। अपने पोर्टफोलियो को दूर ही रखिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपके लिए जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग है तभी काम कर पाएगी जब आप सच में स्टॉक्स को होल्ड करोगे for longer period of time, ठीक। अभी इन्वेस्टिंग और स्विंग ट्रेडिंग में आज स्विंग ट्रेडिंग के लिए दिन बुरा, इन्वेस्टिंग के लिए दिन बुरा, इंट्राडे के लिए दिन अच्छा, वो भी तब जब हम सेटअप पे थे। रूल्स पे स्टिक करोगे तो बाजार आपको कभी बाहर नहीं करेगी, छोटे लॉसेस में एग्जिट दिलाएगी और बड़े प्रॉफिट में एग्जिट दिलाएगी। यही मैं चाहता हूँ आपसे। फ्यूचर्स में मैं स्टॉप लॉस बचा सकता था, नहीं बचा पाया, कोई बात नहीं। अगर आप में से कोई बचाया हो तो व्हाट्सएप पे बताइएगा ज़रूर कैसे, क्या आपने पूरे रिट्रेसमेंट का वेट किया था क्या, जो भी हो बताइएगा। और खुद का सेटअप बनाना हो तो व्हाट इज़ ट्रेडिंग सेटअप वाली वीडियो आई बटन पे जाकर के देखना। सोने की बात क्या ही करें, गोल्ड बीज में भी चमत्कार हुआ है, बयालीस दशमलव नौ तीन, वाह बढ़िया है। गोल्ड फ्यूचर्स बढ़िया ट्रेड कर रहा है, एंजॉय करिए। एच डी एफ सी लाइफ की बात हमने करी, अभी टॉप मूवर्स की बात कर लेते हैं। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में एक भी गेनर नहीं है। गिरावट में देखिए इंडिगो आठ परसेंट, क्या ही कहें, क्या कंडीशन बन गई, एक ही दिन में सिचुएशन इतनी खतरनाक बन जाएगी, कोई सोचा था? एक ही दिन में मार्केट ओवर सोल्ड हो जाएगी, कोई सोचा था? अब क्या ही कहें। पिरामल एंटरप्राइजेस, जिंदाल स्टील, सब सब सात सात परसेंट गिरे हैं, सात परसेंट सोच करके देखिए। निफ्टी केवल तीन परसेंट नीचे है और स्टॉक सात सात परसेंट गिरे हैं। टीसीएस एक परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है, उसके बावजूद निफ्टी तीन परसेंट टूटी है। JSW steel, HDFC life, Tata Motors, Tata steel, State Bank सब पाँच छः परसेंट गिरे। मिड कैप में आप जा करके देखोगे दिल टूट जाएगा। गुजरात गैस को छोड़ दिया जाए तो देखिए सब सात सात percent, I D F C first bank छः परसेंट गिरा है, श्री राम ट्रांसपोर्ट साढ़े छः percent, L I C housing finance साढ़े आठ परसेंट, अशोक लेलैंड सवा सात परसेंट। क्या ही कहें। बैंक निफ्टी यहाँ भी बुरा हाल है, बिल्कुल मिड कैप स्टॉक्स की तरह, एक भी स्टॉक पॉजिटिव नहीं। अट्ठाईस बैंकों के साथ फ्रॉड हुआ था और सब एक साथ लुढ़क भी गए। यही होना था और हो भी गया। हमारे सामने पूरी कहानी है, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। एच डी एफ सी पाँच परसेंट टूटा है, इतना हैवी वेट क्या कौन संभालेगा? कोई है नहीं, बचाने वाला कोई है नहीं।
ऐसे में आप लोगों से बात करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। मेरे पास ढेर सारे सवाल आए हैं और खुद यार <laughs> दिमाग की दही हो जाती है। क्यों हो जाती है दिमाग की दही? धीरे धीरे एक्सपीरियंस से चीज़ें हमारे फेवर में जाएंगी। आपको बता रहा हूँ, कम से कम दो घंटे लगा करके स्टॉक को स्टडी करो। पचासों स्टॉक्स आप निकालो, उनमें से पाँच छः सेलेक्ट करो स्विंग ट्रेड करने के लिए। हफ्ते के पहले ही दिन पूरा चार्ट डिस्टॉर्ट हो जाए, मतलब ऐसी की तैसी हो जाए चार्ट की, ख़त्म, तबाही, मतलब चार्ट ही इतना बेकार हो गया वहाँ पर। अब आप और क्या ट्रेड लोगे? अब आपको फ्रेश पचास स्टॉक्स ढूंढने पड़ेंगे, साठ स्टॉक्स ढूंढने पड़ेंगे, उनमें से कुछ सेलेक्ट करने पड़ेंगे फॉर स्विंग ट्रेड। अब आप सोचिए सिचुएशन अलग ही लेवल पे जाती है, पूरी मेहनत बेकार चली जाती है। ऊपर से मार्केट इतनी भयंकर गिरेगी, स्विंग ट्रेड में लॉसेज भी झेलने हैं, तो कुछ कुछ नहीं कर सकते। मैं इसलिए बोलता हूँ। और जो यहाँ पर वन परसेंट की बात आती है ना कि यही वन परसेंट जो पैसा कमा पाते हैं, हम आपको अगर उस एक परसेंट में बरकरार रहना है, शॉर्ट टर्म के लिए तो कोई भी आ, आ सकता है, लॉन्ग टर्म के लिए अगर उसमें बरकरार रहना है तो ये सारी कंडीशंस झेलनी ही पड़ेंगी। इन सबसे हमें आगे बढ़ना ही पड़ेगा। और मैं पूरी मेहनत करता हूँ कि आप सबकी मदद कर सकूँ। Important level, support levels, resistance levels आपको बताता हूँ, स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स बताता हूँ, इंट्राडे स्टॉक्स बताता हूँ, जो बेस्ट पॉसिबल मदद हो सकती है मैं करने की कोशिश करता हूँ। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि मैं सेल्फिश हूँ, क्योंकि उन चीज़ों से मेरी खुद की मदद होती है। स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स मेरे काम आते हैं, इंट्राडे स्टॉक्स मेरे भी काम आते हैं, ठीक है, बाजार के सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स मेरे भी काम आते हैं। तो अगर आप उसका फ़ायदा उठा सकते हो, उठाते रहिए। लॉन्ग रन में बाज़ार हमको रिवॉर्ड ही देने वाली है, याद रखिएगा इस चीज़ को। शॉर्ट टर्म में ऐसी उठापटक होती रहेगी, हम सबको उससे आगे बढ़ना है, हम सबको ब्रॉडर मतलब ब्रॉडर एंगल से देखना है, अलग एंगल से जा कर के देखना है कि हाँ जो बाज़ार है ऐसे गिरती भी है और ऐसी गिरावट में हमारे पास अच्छे स्टॉक्स को खरीदने की अपॉर्चुनिटी आती है, शॉर्ट करने के मौके आते हैं और अच्छी क्वालिटी के जो स्टॉक्स जब सस्ते मिलते हैं तो एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस आता है कि मैंने सही स्टॉक सही रेट पे ख़रीदा है। चलिए, इन्वेस्टिंग करने वालों के लिए बढ़िया समय लगभग लगभग आ चुका है। बहुत ही छोटे टाइम फ्रेम में कई बार मौके दे रही है बाज़ार, देखते हैं क्या होता है। बाकी अभी मैं आपसे विदा ले रहा हूँ, बहुत भयंकर गिरावट है, कुछ भी स्टॉक डिस्कस करने का मन ही नहीं कर रहा है। अच्छा खासा <laughs> साढ़े तीन परसेंट का स्विंग ट्रेड प्रॉफिट डेढ़ परसेंट से ज़्यादा के लॉस में कटा है, तो आपको पता है ना कितना बुरा फील होता है। आपके भी साथ हुआ होगा तो आप बिल्कुल रिलेट कर पाओगे। बाकी यार मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। डिमोटिवेट नहीं होना है, नहीं होना है, नहीं होना है, याद रखिएगा। हम सब ने बहुत कुछ झेला है, आगे भी झेलते रहेंगे। बाज़ार हमको अपॉर्चुनिटीज़ देगी और उसका हमें फ़ायदा उठाना होगा। ऐसे मौके पे अगर हम हार मार जाएंगे तो फिर क्या करेगी बाज़ार, बोलेगी जाओ, आए ही इसीलिए थे बाहर जाने के लिए। जब भी बाज़ार लॉसेस दे, सम्मान के साथ बाज़ार के प्रति झुकाव रखो, बोलो कि thank you loss देने के लिए, आगे हम और मेहनत करेंगे आपसे प्रॉफिट निकालने के लिए। अभी इतना ही, जल्दी मिलते हैं ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका आभार, नमस्कार।